हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने प्यारे चैनल Motorzone पर और मैं हूं आपका साथी संजीव स्वामी। तो दोस्तों चलिए आपको मैं एक डैश कैम का बहुत ही बढ़िया यूज बताता हूं, बहुत ही बढ़िया कमाल की चीज़ है डैश कैम, वैसे तो है ही, उसके अलावा दिखाता हूं मैं आपको आज जो है safari का facelift जो आने वाला है उसके बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं इसी वीडियो में, क्योंकि ये जो अपने डैश कैम में सपोर्ट की गई थी और मैंने कुछ मोबाइल से भी क्लिप ली है, तो वीडियो को देखते रहना। देखिए आप देख रहे हो मेरे सामने जो है आगे चल रही है टाटा की safari जो अपना facelift आने वाला है, उसके अंदर क्या क्या चेंजेस है वो आपको साथ में दिखाता जाऊँगा। देखिए पीछे का लुक देखोगे ना आप तो काफ़ी चीज़ें जो है पीछे से चेंज होती हुई दिखेगी आपको। लाइटिंग वगैरह है, लाइट का जो जलने का स्टाइल है, कनेक्टिंग लाइट आपको जो है इसके अंदर देखने को मिल जाएगी। देख रहे हो पूरा पूरा लुक थोड़ा मस्कुलर सी हो गई है। साइड से अलॉय व्हील का भी डिज़ाइन थोड़ा चेंज हो गया है। जैसे अभी facelift आई है nexon की, वैसे ही इसके अंदर चीज़ें चेंजेज हो रही है। अभी जैसे गाड़ी धीरे हो रही है तो आप देख सकते हो इसके अंदर अलॉय व्हील का डिज़ाइन चेंज है, साइड से भी थोड़ा बहुत चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। इंजन वगैरह सेम ही देखने को मिलेंगे, चेंजेस नहीं होंगे। facelift है, लुक डिज़ाइन इंटीरियर चेंज होगा। अभी मैं आपको इसका इंटीरियर दिखा दूँ। देखिए ये साइड से निकल रही है, इसके अंदर जो है आपको दिखाता हूँ मैं आपको। देखिए ये देखो लाइट आप देख रहे हो ना, चेंजेज है। यहाँ पे देखोगे ना आप इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी जो अपना म्यूजिक सिस्टम है वो पूरा चेंज है। जैसे X U V seven hundred में आता है ना, वैसे वैसे ही आपको जो है इसके अंदर म्यूजिक सिस्टम देखने को मिलेगा। कनेक्टेड वाला जो म्यूजिक सिस्टम देखने को एडास फीचर के साथ अपना जो है ये गाड़ी आती है। ये देख रहे हो, ये मेरे कैमरे से, मोबाइल के कैमरे से मैंने कैप्चर करने की कोशिश की थी कुछ वीडियोज़, जिसके अंदर ये पीछे का लुक आपको जो है देखने को मिल जाएगा। कुछ इस टाइप से आपको जो safari पीछे से देखें facelift है, ये आ रहा है, जल्दी आ जाएगा इसी साल 2023 के एंड तक आपको जो है safari और harrier दोनों का facelift देखने को मिल जाएगा। देखिए अब इसके अंदर मैं दिखाता हूँ आपको बिल्कुल पास से, इसके अंदर जो म्यूजिक सिस्टम है वो कितना बड़ा म्यूजिक सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। देखिए आराम से आप देखिए इसके अंदर यहाँ पे आप देखोगे ना ये लाइट लाइट का डिज़ाइन तो ये चेंज हो ही गया है। अभी देखो आप इसके अंदर देखोगे ना आप, देखिए ये देखो आप यहाँ पे ये देखो म्यूजिक सिस्टम कितना पूरा जैसे X U V seven hundred में आ रहा है वैसे ही म्यूजिक सिस्टम आ रहा है। और आगे का भी लुक भी जो है काफ़ी चेंजेज है। ये फिर एक डैश कैम की पिक्चर है जिसके अंदर आपको ये चीज़ें देखने को मिल जाएगी। safari, harrier, ये ये भी हो सकती है कि ये harrier और safari का ईवी वेरिएंट आए, बट अभी जो है facelift आने वाला है, जैसे nexon का facelift आया वैसे ही आना है। इसके अंदर और चेंजेस बताऊं मैं आपको तो इसके अंदर जो है आपको टू स्पोक वाला स्टेयरिंग जो है nexon में जैसे है टाटा के लोगों के साथ एलुमिनेटेड वो देखने को मिल जाएगा। और पूरी पूरी जो है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको जो है देखने को मिलेगा। टॉप एंड वेरिएंट में जैसे आता है ना वैसे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलेगा। साथ में जो आपको म्यूजिक सिस्टम स्क्रीन जो है वो बड़ी 12.3 इंच की जो है बड़ी टच स्क्रीन आपको जो है देखने को मिल जाएगी इसके अंदर। देखो ये है ना पास में नहीं खड़े होते, ये जैसे ट्राई करते हैं आगे पीछे होने की। मैंने वीडियो कैप्चर करने की कोशिश की और बाकी ये डैश कैम में अपना जो कैप्चर हो ही गया, बट ये एकदम पास में नहीं होता। इसका जो फ्रंट का लुक है ना वो भी काफ़ी और बोल्ड हो गया पहले से ज़्यादा। मुझे ऐसे जैसे मैंने देखा ना इसको सामने से तो मुझे लगा कि ज़्यादा बोल्ड इसका फ्रंट का लुक आपको जो देखने को मिले, इंजन वही सेम इंजन आएगा आपका। अब हो सकता है कि ये पेट्रोल में भी आने लग जाए। अभी आपको जो है इसका फ्रंट का लुक दिखाता हूँ मैं। ये ये है रियर कैम डैश कैम की क्वालिटी देख रहे हो आप, ये इसका अलॉय व्हील का डिज़ाइन पूरा चेंज हो गया। और ये देखिए फ्रंट का लुक भाई कितना गजब लग रहा है, देख रहे हो। ये मैं इसके आगे नहीं ले जा पाया, जगह नहीं इन्होंने दी नहीं मुझे, बट इसका देख रहे हो ना आप। तो ये था एक छोटा सा वीडियो जिसके अंदर मैंने safari facelift, ये देख लो आप फ्रंट का लुक क्या चेंजेस आपको देखने को मिलेगा। वीडियो कैसा लगा बताना, कमेंट जरूर करना, चैनल सब्सक्राइब जरूर।